Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपने channel HP EXAM CORNER में आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशंस भी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज हम indian geography का क्लास थर्ड जो है उसकी मैं वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ। तो इससे पहले ऑलरेडी टू क्लासेस हो चुकी हैं। अगर आपने अभी तक वो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी, भी मैंने मेंशन किया है हर एक सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट। तो अगर आप डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप इजीली लिंक पर क्लिक कर कर देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, इसी के साथ अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम अपने सेशन को विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम आगे बढ़ाते हैं। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का मानक समय कहाँ से लिया गया है। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें भारत के जो स्टैंडर्ड टाइम है, where is the standard time of India taken? तो फ्रेंड्स, इंडिया का स्टैंडर्ड टाइम इलाहाबाद के नैनी से लिया गया है। कहाँ से? इलाहाबाद के नैनी से, फ्रॉम नैनी ऑफ इलाहाबाद। ठीक है, याद रखना है आपको, कई बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट बात करते हैं, भारत का समय ग्रीनविच से कितना आगे है? How far is India time ahead of Greenwich? तो फ्रेंड्स, भारत का समय ग्रीनविच से साढ़े पाँच घंटे यानी कि फाइव आवर्स थर्टी मिनट्स आगे है। तो याद रखना है कि ग्रीनविच जो कि एक स्टैंडर्ड टाइम है तो उससे साढ़े पाँच घंटे आगे है भारत का समय। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं एटी टू स्लैश थर्टी पूर्वी देशांतर कितने राज्यों से गुजरती है? मतलब साढ़े एटी टू पूर्वी देशांतर कितने राज्यों से गुजरती है? तो ये गुजरती है फ्रेंड्स पाँच राज्यों से। भारत की बात की जा रही है तो भारत के कितने राज्यों से पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है? ठीक है, तो ये आपने रखना है याद, कितने राज्यों से होकर गुजरती है? पांच राज्यों से होकर गुजरती है। ठीक है, अभी मैं आपको मैप की हेल्प से भी बताऊंगी कि कहाँ-कहाँ से जो है हमारी साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है। ठीक है, तो वैसे मैं आपको पहले बता देती हूँ कौन-कौन से राज्य हैं वो। तो फ्रेंड्स, वो राज्य हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। तो फ्रेंड्स, जो हमारी साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर है वो पांच राज्यों से गुजरती है और वो पांच राज्य हैं यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। आइए चलिए मैं मैप की हेल्प से भी हम इसे देख लेते हैं एक बार। तो फ्रेंड्स, ये है हमारा मैप, ठीक है। और जो ये वाली लाइन है आप देख सकते हैं, ये वाली लाइन ये है एटी टू, सॉरी एटी टू, ठीक है, पूर्वी देशांतर रेखा, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा है ये। तो अब हम मैप की हेल्प से आपको बताएंगे कि ये कहाँ कहाँ से होकर गुजर रही है। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं एक बार। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप देखेंगे कि ये यूपी, देखिए यूपी का ये वाला एरिया, तो यूपी से होकर गुजर रही है, पहला है यूपी, ठीक है। उसके बाद आएगी एमपी से, देखिए थोड़ा सा टच हो रही है यहाँ पे, तो सेकंड कौन सा हो जाएगा हमारा एमपी, तो एमपी से दूसरे नंबर पे। फिर आती है ये छत्तीसगढ़ में एंटर करती है, तो तीसरा राज्य कौन सा हो गया छत्तीसगढ़। फिर चौथा क्या है उड़ीसा, फोर्थ नंबर पे उड़ीसा को टच कर रही है। और फिफ्थ नंबर पे आप देख सकते हैं यहाँ पर आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश को ये टच कर रही है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि एटी टू डिग्री एंड हाफ जो है पूर्वी देशांतर रेखा वो कितने राज्य से गुजरती है, तो आपका जवाब क्या होगा, पांच राज्यों से गुजरती है। देखो आपको याद रखना है कि ये है आपकी साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा, ठीक है, ये, ठीक है। और यहाँ से शुरू हो जाना आपको, सबसे पहले क्या है यूपी, फिर Madhya Pradesh, UP, MP, Chhattisgarh, Orissa, Andhra Pradesh, UP, MP, Chhattisgarh, Orissa, Andhra Pradesh, UP, MP, Chhattisgarh, Orissa, Andhra Pradesh. देखो यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको, यू फॉर यूपी, एम से एमपी, सी से छत्तीसगढ़, ओ से Orissa and A for Andhra Pradesh. U M C O A, U M C O A, U M C O A, U M C O A. तो ये याद रखना है आपको। ये है आपकी एटी टू एंड हाफ पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है जो, ठीक है। तो होपफुली आपको ये समझ आ गया होगा। नेक्स्ट बात करेंगे अब हम कर्क रेखा कितने राज्यों से गुजरती है। तो फ्रेंड्स जो कर्क रेखा है वो टोटल आठ राज्यों से गुजरती है, यानी कि कर्क रेखा को और क्या कहते हैं, तो Tropic of Cancer passes through how many states of India? तो friends through eight states of India जो है कर्क रेखा यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है गुजरती है। और वो आठ राज्य कौन-कौन से हैं, चलिए आइए एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले क्या है, गुजरात, ठीक है। गुजरात के बाद क्या है, राजस्थान, राजस्थान के बाद मध्य प्रदेश, फिर है छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक है। तो ये हो गए आपके टोटल एट स्टेट्स जहाँ से आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा गुजरती है। तो याद रखना है G R M, C J W और टी एम, ठीक है। G R M, C J W और टी एम, ठीक है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो आइए मैप की हेल्प से भी हम देख लेते हैं कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है यानी कि कर्क रेखा है वो किन किन राज्यों से होकर गुजर रही है। क्या होता है फ्रेंड्स कि मैप की हेल्प से जब हम किसी चीज़ को पिक्चराइज करते हैं तो वो चीज़ हमें इजीली याद रह जाती है, ठीक है। तो होपफुली आपको भी याद रहेगा। तो आइए मैप की हेल्प से हम देख लेते हैं कि कर्क रेखा कहाँ से गुजरती है। तो फ्रेंड्स ये है हमारी कर्क रेखा, आप देख रहे हैं ये, ठीक है। तो कर्क रेखा जो है गुजर रही है, सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया था, गुजरात, ठीक है। तो फर्स्ट नंबर पे है गुजरात, ठीक है। गुजरात के बाद थोड़ा सा एरिया हो गया राजस्थान का, तो सेकंड नंबर पे क्या आएगा, राजस्थान, ठीक है। उसके बाद थर्ड नंबर पे आएगा आपका मध्य प्रदेश। पहला गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश। पहले इन तीनों को याद कर लेते हैं, मेरे साथ आप रिपीट कीजिए। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, ठीक है। अब इसके बाद तीन और याद कर लेते हैं आगे, ठीक है। तो तीन और आगे क्या होगी, सबसे पहले मध्य प्रदेश के बाद अब ये देखो यहाँ पे थोड़ा सा छत्तीसगढ़ आ गया, तो फोर्थ नंबर पे क्या है, छत्तीसगढ़, ठीक है। छत्तीसगढ़ के आगे क्या आ गया इधर, झारखंड, तो फिफ्थ क्या हो गया, झारखंड हो गया। और झारखंड के साथ ही यहाँ पर वेस्ट बंगाल, तो सिक्स्थ हो गया आपका वेस्ट बंगाल, ठीक है। तो अब तीन और याद कर लेते हैं, मेरे साथ रिपीट कीजिए, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, ठीक है। ये तीन हो गए। अब आगे के और बढ़ लेते हैं हम। तो अब क्या रह गया, देखो यहाँ पे ये है छोटा सा यहाँ पे त्रिपुरा, ठीक है। त्रिपुरा हो गया आपका सेवेंथ नंबर पे, और एट्थ नंबर पे यहाँ पे आ गया मिजोरम। तो एट्थ नंबर पे क्या है? मिजोरम। तो हो गए टोटल आठ राज्य, ठीक है। तो लास्ट में क्या था? सिर्फ त्रिपुरा और मिजोरम, त्रिपुरा मिजोरम, त्रिपुरा मिजोरम, त्रिपुरा मिजोरम। तो आइए एक साथ बोलते हैं, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ठीक है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। तो फ्रेंड्स होपफुली याद रहेंगे कि ये जो राज्य हैं ये कर्क रेखा यहाँ से होकर गुजरती है, ठीक है। इसी के साथ एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बता देती हूँ कि जो ये है हमारे साढ़े बयासी डिग्री लाइन, ठीक है, आप देख रहे हो यहाँ पर ये पॉइंट, तो जो हमारी बयासी डिग्री थी, एटी साढ़े बयासी डिग्री, ठीक है, तो साढ़े बयासी डिग्री और कर्क रेखा आपस में कहाँ मिलती है, कई बार ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो देख रहे हैं आप यहाँ पर ये मैच कर रही है इस पॉइंट पे, ठीक है। तो ये कहाँ है? छत्तीसगढ़ में। तो जो कर्क रेखा है और साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा, कर्क रेखा और पूर्वी देशांतर रेखा आपस में कहाँ मिलती है, कौन से राज्य में मिलती है? तो छत्तीसगढ़ में ये मिलती है। तो ये आपने याद रखना है, इम्पॉर्टेंट है ये, ठीक है। तो होपफुली आपको याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अब। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राज्यों में किस राज्य की तट रेखा सबसे लंबी है? तो फ्रेंड्स तट क्या होता है? तट वो होता है जो स्थान हमारा बाउंड्री बनाता है लैंड और वाटर के बीच, तो वो बीच का एरिया क्या तट होता है, ठीक है। यहाँ से लैंड शुरू हो जाएगा आपका और यहाँ पानी होगा, तो ये वाला एरिया क्या होगा? तट होगा। तो भारतीय राज्य में किस राज्य की तट रेखा सबसे लंबी है? तो कौन सा ऐसा राज्य है जिसकी तट रेखा सबसे लंबी है? Which state has the longest coastal line among Indian states? तो फ्रेंड्स वो गुजरात है, ठीक है। गुजरात की जो तट रेखा है वो सबसे लंबी है। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें गुजरात के बाद कौन सा ऐसा राज्य है जिसकी तटरेखा उससे लंबी है, मतलब गुजरात की तो सबसे लंबी है, उससे दूसरे नंबर पर आंध्र प्रदेश की, ठीक है। तो दूसरे नंबर पर तटरेखा किसकी बड़ी है? तो आंध्र प्रदेश की बड़ी है। ये देखो यहाँ पे, ये है गुजरात की तटरेखा, आप देख रहे हो यहाँ पे ये, यहाँ तक। तो यहाँ से ये लैंड है और ये वाटर है, तो ये हो गया तट, बीच का एरिया जो पानी और ज़मीन को दो भागों में बांट रहा है। तो ये हो गया गुजरात, ठीक है। तो पहले नंबर पर है गुजरात की, ठीक है, और दूसरे नंबर पे है आपकी आंध्र प्रदेश की। तो ये है आपका आंध्र प्रदेश, ये, ठीक है। तो सेकंड नंबर है आंध्र प्रदेश का। तो तटरेखा सबसे बड़ी है गुजरात की और दूसरे नंबर पर है आंध्र प्रदेश का। तो ये दोनों ही पता होना चाहिए आपको कि सबसे बड़ी तटरेखा गुजरात की है और दूसरे नंबर पर आंध्र प्रदेश की है, ठीक है। तो होपफुली आपको याद रहेगा ये। नेक्स्ट बात करते हैं, भारत में कितने राज्य तटरेखा से लगे हैं। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि टोटल कितने, ये तो हमने बात की कि सबसे बड़ी तटरेखा किसकी है, लेकिन इंडिया में कितने जो स्टेट्स हैं, how many states in India are bordered by the coastal line. तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें राज्य, ठीक है, तो नाइन स्टेट्स हैं और फोर जो हैं यूनियन टेरिटरीज है, यानी कि नौ राज्य हैं और चार केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनकी जो तटरेखा है वो भारत, मतलब भारत में नौ राज्य और चार केंद्र शासित प्रदेशों की तटरेखा जो है, ठीक है, तो लगे हैं जो तटरेखा के साथ लगे हैं वो राज्य कौन-कौन से हैं। आइए सबसे पहले राज्यों की बात करते हैं कि जो नौ राज्य हैं वो कौन-कौन से हैं। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले फ्रेंड्स गुजरात, ठीक है, गुजरात की जो तटरेखा है वो कितनी लगती है, one thousand twelve hundred fourteen point six kilometre. फिर बात करते हैं महाराष्ट्र, महाराष्ट्र की सात सौ बीस किलोमीटर लगती है। फिर गोवा है, गोवा की एक सौ एक किलोमीटर सबसे कम है। देखो सबसे ज़्यादा तो मैंने आपको बता दिया था ना कि गुजरात की लगती है, सबसे कम किसकी है, गोवा की तटरेखा है। तो सबसे ज़्यादा, सबसे कम और दूसरे नंबर का आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे कम है गोवा की तटरेखा। फिर आता है कर्नाटक, तो कर्नाटक की इतनी है तीन सौ किलोमीटर है। केरल की साढ़े पाँच सौ किलोमीटर है। और उसके बाद तमिलनाडु, तो तमिलनाडु की नौ सौ अस्सी किलोमीटर है। आंध्र प्रदेश की सात सौ सत्तर किलोमीटर है और उड़ीसा की फोर एट्टी फोर किलोमीटर है। तो फ्रेंड्स ये हो गए आपकी तटरेखा जिन जिन राज्यों के साथ लगती है। हम मैप की हेल्प से भी इसको अच्छी तरह से अभी पढ़ेंगे, ठीक है। अभी सिर्फ मैंने आपको राज्यों के नाम बताए हैं। अब हम बात करेंगे केंद्र शासित प्रदेश। तो केंद्र शासित जो प्रदेश हैं वो चार केंद्र शासित प्रदेशों की तटरेखा लगती है। तो कौन सा है, अंडमान और निकोबार। सबसे पहला क्या है, अंडमान और निकोबार। फिर है लक्षद्वीप, थर्ड है पौंडीचेरी और फोर्थ है दमनदीप, ठीक है। तो कितने जो है हमारी केंद्र शासित प्रदेश हो गए चार और नौ हो गए राज्य, ठीक है। तो आइए मैं आपकी हेल्प से देखते हैं कि कौन-कौन से हैं ये, यहाँ से बात करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने कहा कहा था गुजरात, ठीक है। सबसे पहले हम सिर्फ राज्यों की बात करेंगे। गुजरात हो गया, गुजरात के बाद दूसरा कौन सा है? मध्य प्रदेश। ये देखिए जो ब्लैक लाइन है ये सारी तटरेखा है, देख रहे हैं आप, ब्लैक लाइन से आपको पता चल जाएगा तटरेखा। मैं सिर्फ राज्य इसमें जो है मार्क करूंगी आपके लिए। तो पहला था गुजरात, ठीक है। दूसरा क्या था? महाराष्ट्र है सेकंड नंबर पे, ठीक है। थर्ड नंबर पे आ गया आपका ये गोवा, ठीक है। तो तीसरा कौन सा हो गया? गोवा हो गया। फिर उसके नीचे क्या है? कर्नाटका, फोर्थ नंबर पे है कर्नाटका, ठीक है। फिर कर्नाटका के नीचे आ गया आपका केरला, तो फिफ्थ नंबर हो गया केरला का। सिक्स्थ नंबर पे आ गया आपका तमिलनाडु, तो सिक्स्थ नंबर पे है तमिलनाडु। और सेवेंथ नंबर पे आ गया यहाँ पे आपका आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के बाद आएगा उड़ीसा एट्थ नंबर पर, और लास्ट है आपका वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल। तो ये नौ राज्य हो गए जिनकी तट रेखा जो है भारत में कितने राज्यों की तटरेखा जो मतलब भारत में कितने राज्य हैं जो तटरेखा से लगे हैं। तो फ्रेंड्स नौ ऐसे राज्य हैं जो तटरेखा के साथ लगे हुए हैं। तो नौ के नौ मैंने बता दिए। चलिए अब इनको दोबारा से एक बार मेरे साथ आपको ज़ोर ज़ोर से बोलना है, ठीक है। सबसे पहला है गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक। चार पढ़ेंगे हम पहले। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, ठीक है। अब लास्ट के हम पढ़ लेंगे। लास्ट के क्या हैं? केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, ठीक है। अब एक साथ इन सबको हम पढ़ेंगे तो जल्दी से बोलना है। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, ठीक है। एक बार फिर से, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, ठीक है। तो ये हो गए आपके नौ राज्य जो जिनकी जो है भारत के साथ तटरेखा है, ठीक है, तटरेखा लगती है। अब बात करेंगे हम कौन-कौन से जो है आपके यूनियन टेरिटरीज हैं। तो फ्रेंड्स फोर यूनियन टेरिटरीज मैंने आपको बताई, ठीक है। तो फोर यूनियन टेरिटरीज बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी है। तो आइए एक बार रिवाइज कर लेते हैं। देखो यहाँ पे मैंने बताया था अंडमान, ठीक है। तो अंडमान कहाँ पर है?
अंडमान है आपका ये, ठीक है। तो एक हो गया अंडमान, फिर दूसरा मैंने आपको बताया था ये लक्षद्वीप, तो लक्षद्वीप देख लेते हैं। ये हो गया अंडमान, ये हो गया आपका लक्षद्वीप, ठीक है। फिर था पौंडीचेरी, तो ये है पौंडीचेरी, ठीक है। और लास्ट था आपका दमन एंड द्वीप, ठीक है। तो दमन एंड द्वीप ये रहा, ठीक है। तो सबसे पहला अंडमान, फिर पौंडीचेरी, लक्षद्वीप और दमन द्वीप, ठीक है। तो ये चार जो है केंद्र शासित प्रदेश है जिनकी तटरेखा भारत के साथ लगती है, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं एक एक करके, इनको हम रिपीट करेंगे। मेरे साथ आपने रिपीट करना है कि भारत के कितने केंद्र शासित प्रदेश है जिनकी तटरेखा, जो तटरेखा से लगे हुए हैं, ठीक है। तो चार केंद्र शासित प्रदेश हैं जो तटरेखा से लगे हैं, अंडमान निकोबार, पौंडीचेरी, लक्षद्वीप, दमन एंड द्वीप, ठीक है। अंडमान, पौंडीचेरी, लक्षद्वीप, दमन एंड द्वीप, अंडमान, पौंडीचेरी, लक्षद्वीप, दमन द्वीप, अंडमान, पौंडीचेरी, लक्षद्वीप, दमन द्वीप। तो ये चारों हो गए हमारे केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है। अब बात करते हैं कि तीनों ओर से बांग्लादेश से घिरा राज्य कौन सा है। तो फ्रेंड्स, बांग्लादेश जो कंट्री है, भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जो तीनों तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है? Which is the state surrounded by Bangladesh on all three sides? तो वो है त्रिपुरा, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये है बांग्लादेश, आप देख रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा त्रिपुरा। तो आप देख रहे हो कि तीन तरफ से, यहाँ से, यहाँ से और यहाँ से, तो त्रिपुरा जो तीन तरफ से है वो बांग्लादेश से घिरा हुआ है, ठीक है। तो त्रिपुरा इजीली आपको समझ आ जाएगा और होपफुली याद भी रहेगा कि जो त्रिपुरा है वो तीनों तरफ से घिरा हुआ है बांग्लादेश। तो और फ्रेंड, त्रिपुरा की जो कैपिटल है वो क्या है, आपको कैपिटल्स भी पता होने चाहिए। तो त्रिपुरा की कैपिटल क्या है? अगरतला, ठीक है। तो क्या है त्रिपुरा की कैपिटल? ये है, देखो अगरतला, ये यहाँ पर है, ये अगरतला, ठीक है। तो capital of Tripura is Agartala. अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संकोच नदी किन दो राज्यों के बीच सीमा बनाती है? तो friends, Sankosh river forms the boundary between which two states of India? तो फ्रेंड्स, असम और अरुणाचल प्रदेश के बीच जो है संकोच नदी सीमा बनाती है। तो ये भी इम्पॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब बात करते हैं किस राज्य की समुद्री तटरेखा सबसे छोटी है। तो ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था, गोवा की। तो जो गोवा है उसकी तटरेखा सबसे छोटी है। Which state has the shortest coastal line? तो your answer will be गोवा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं कि भारत में कितने प्रतिशत भाग पर मैदान है, ठीक है। What is the percentage of land in India. तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें कि भारत पर कितने प्रतिशत भाग पर मैदान है, तो 43.2% जो एरिया है वो मैदानी है, ठीक है, मतलब प्लेन एरिया है, ठीक है। अब बात करेंगे नेक्स्ट, भारत में कितने प्रतिशत भाग पर पठार है, ठीक है। तो 27.7% जो एरिया है वो पठार है, यानी कि what percent of the plateau is there in India. तो फ्रेंड्स अगर हम प्लेटियोज की बात करें तो 27.7% जो एरिया है वो प्लेटियोज हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि प्लेटियोज होता क्या है, ठीक है। कुछ लोगों को तो पता होगा, लेकिन हम यहाँ पर बात करेंगे जिनको नहीं पता है। तो फ्रेंड्स ये है आपका पठार, ठीक है। तो पठार क्या होता है फ्रेंड्स, ये देखिए, ये तो आपका मैदानी इलाका हो गया, प्लेन एरिया आप देख रहे हो। लेकिन पठार वो एरिया होता है जो मेन एरिया से थोड़ा उठा हुआ होगा, ठीक है, लेकिन ऊपर से ये बिल्कुल सीधा होगा। देख रहे हो आप इसका ऊपर वाला एरिया कितना स्ट्रेट है, बिल्कुल सीधा है। तो आप देख लो यहाँ पे इमेज में कि मैदानी भाग से ये थोड़ा ऊंचा होगा, लेकिन जो इसका ऊपर वाला एरिया होगा वो बिल्कुल सीधा यानी कि प्लेन होगा, तो वो होगा आपका पठार, ठीक है। तो होपफुली समझ आ गया होगा आपको कि पठार क्या होते हैं। ये प्लेन एरिया से थोड़ा ऊंचा एरिया होता है और लेकिन जो इसका टॉप वाला एरिया होता है वो सीधा होता है, ठीक है, या थोड़ा खुरदरा भी हो सकता है, लेकिन होगा ये देखने में आपको सीधा दिखाई देगा। नेक्स्ट बात करेंगे कि भारत में कितने प्रतिशत भाग पर पहाड़ियाँ हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स कितने प्रतिशत भाग पर पहाड़ियाँ हैं, 18.5% भाग पर, 18.5% भाग पर जो है पहाड़ियाँ हैं। On what percentage of the area in India there are hills. तो फ्रेंड्स हिल्स हैं 18.5%, याद रखना है, काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। और वहीं अगर बात करें कि भारत में कितने प्रतिशत भाग पर पर्वत है, तो 10.6% जो एरिया है उस पर पर्वत है, ठीक है। तो what is the percentage of the mountain in India, तो 10.6% जो भाग है वो माउंटेन्स है। तो अब हिल्स और माउंटेन्स यानी कि पहाड़ी और पर्वत में क्या डिफरेंस होता है, तो चलिए वो भी डिस्कस कर लेते हैं। फ्रेंड्स ये है हमारी पहाड़ी। पहाड़ी का एरिया क्या होगा, ये है, आप देख रहे हो मुख्य भूमि से थोड़ा उठा हुआ होगा, ठीक है। तो मैंने आपको पठार भी बताया था कि वो मुख्य भूमि से थोड़ा उठा हुआ होता है, ये था पठार आपका। लेकिन पठार क्या ऊपर से बिल्कुल सीधा होगा, ये है पठार, ये सीधा है, लेकिन हिल क्या होगी, थोड़ी ऐसी होगी, मतलब ये होगी कि जो हिल होती है ना, वो जो मिट्टी होती है, मिट्टी के इकट्ठा हो जाने से या मिट्टी का कोई भाग ऊपर उठ जाने से जो है पहाड़ का निर्माण होता है, ठीक है। तो ये हो गई आपकी हिल, ठीक है। ये हो गया पठार जो ऊपर से सीधा है लेकिन थोड़ा उठा हुआ है मैदान से। लेकिन हिल क्या होगी, इस तरह से होगी, वो सीधा नहीं होगा ऊपर से, वो बिल्कुल यू शेप में होगा, ठीक है। और ये हो गए माउंटेन्स, तो ये मुख्य भूमि से काफ़ी ज़्यादा ऊंचे होते हैं, ठीक है। सबसे पहले आएंगे पठार, पठार से ऊंची क्या होगी, पहाड़ी होगी, ठीक है। और पहाड़ी से ऊंचा क्या होगा, आपकी माउंटेन्स होंगी। तो होपफुली आपको याद रहेगा कि सबसे पहले क्या होंगे, आपके पठार आएंगे, पठार के बाद क्या आएगी आपकी पहाड़ी आएंगी, और पहाड़ी के बाद आएगा आपका पर्वत, ठीक है। तो पर्वत क्या होता है कि ये मिट्टी से भी बने होते हैं और चट्टानों का जो भाग है वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर उठ जाने के कारण जो है जो ऊंचा हो जाता है उसे क्या कहते हैं, आपके पर्वत यानी कि माउंटेन्स कहते हैं। तो होपफुली आपको पठार, पहाड़ी और पर्वत में डिफरेंस पता चल गया होगा कि जो पठार है सबसे नीचे, उससे ऊंची आपकी पहाड़ियाँ होंगी और माउंटेन्स होंगी आपकी। पथरीली भी हो सकती है, मिट्टी वाली भी हो सकती है, लेकिन जो पहाड़ियाँ होती है वो अक्सर मिट्टी के जो भूभाग का ऊंचा उठ जाने के कारण जो है पहाड़ का निर्माण, पहाड़ियों का निर्माण होता है। और पठार क्या है, मैदानी इलाकों से थोड़ा सा उठा हुआ भाग है, लेकिन वो क्या होता है, ऊपर से सीधा होता है, ठीक है, सीधा प्रतीत होता है। तो होपफुली आपको समझ आ गया होगा ये, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं टाइम जोन्स की। तो बात करते हैं फ्रेंड्स विश्व में कितने टाइम जोन्स हैं। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें how many time zones are there in world, तो फ्रेंड्स 24 टाइम जोन्स में बांटा गया है पूरे विश्व को, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे कि जो अपना भारत है उसको कौन से टाइम जोन में रखा गया है, in which time zone India is placed. तो फ्रेंड्स इंडिया को जो है फर्स्ट टाइम जोन में रखा गया है, याद रखना है कि फर्स्ट टाइम जोन में रखा गया है इंडिया को। वहीं बात करते हैं कि यूएसए में कितने टाइम जोन हैं, how many time zones are there in USA. तो फ्रेंड्स यूएसए में 7 टाइम जोन है, याद रखना है आपको, बहुत बार एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस हैं ये, ठीक है। तो यूएसए में कितने टाइम जोन है, तो 7 टाइम जोन है यूएसए में, ठीक है। वहीं बात करेंगे रूस की, तो जो रूस में कितने टाइम जोन है, how many time zones are there in Russia, तो there are 11 time zones in Russia, ठीक है। तो याद रखना है आपको रशिया में है टोटल 11 टाइम जोन्स। वहीं बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया में कितने टाइम जोन है। तो friends how many time zones are there in Australia, तो there are 3 time zones in Australia, ठीक है। तो भारत का याद रखना है, भारत को पहले टाइम जोन में रखा गया है, टोटल 24 टाइम जोन है, ठीक है। यूएसए में यूएसए में, ठीक है। तो यूएसए कैसे याद रखना है आपको, यूएसए है, लास्ट में एसए है, तो एसए से आपको याद रखना है सेवन, ठीक है। तो यूएसए में कितने हैं, सेवन है, और एसए से आप याद रखेंगे सात, एस ए ए टी, तो सात टाइम जोन है यूएसए में। वहीं बात करेंगे रशिया की, तो रशिया में कितने हो गए, ग्यारह, ठीक है, रशिया का याद रख लेना। फिर है ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, तो ऑस्ट्रेलिया ट्री, ट्री, ट्री से, ट्री से थ्री याद रखेंगे, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया से ट्री, ट्री से थ्री, तो ऑस्ट्रेलिया में कितने हैं, थ्री टाइम जोन्स हैं, ठीक है। तो जब यूएसए और ऑस्ट्रेलिया का याद रखोगे तो यू जो रशिया है उसका ऑटोमेटिकली याद रह जाएगा रिमेनिंग, ठीक है। कई बार क्या होता है कि जो ऑप्शंस दी होती है उससे भी हम ऑड वन आउट निकाल सकते हैं, तो अगर यूएसए और ऑस्ट्रेलिया का याद रख लोगे तो रूस का ऑटोमेटिकली याद रह जाएगा। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही, होपफुली आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो thank you for watching my video. तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you friends, thank you for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and all the best for your future exams. Thank you friends.